पिछली क्लास में हम लोगों ने चर्चा किया था जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत के बारे में और देखा था कि जनसंख्या का जो ट्रांजिशन फेज है वो कितने फेज में बांटा गया है, पांच भागों में बांटकर देखा गया हम लोगों ने। और ये काम जनसंख्या से संबंध में रोस्टोव और नोटेस्टीन महोदय ने किया था कि उन्होंने बताया था कि कोई समाज कितनी अवस्थाओं से होकर के गुजरता है और समाज पे वहाँ के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक परंपराओं का कितना असर पड़ता है, और उसी के हिसाब से डेमोग्राफिक चेंजिंग आती है या जनसांख्यिकीय चेंजिंग आती है, उसकी संरचना में बदलाव आता है वहाँ के स्थानीय कारकों के कारण उस देश या क्षेत्र के। आज हम चर्चा करेंगे जनसंख्या से संबंधित एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है माल्थस का जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत। माल्थस एक अर्थशास्त्री थे, लेकिन उन्होंने जनसंख्या जैसे सामाजिक मुद्दे पर अपना विचार दिया। सोचने वाली बात है कि एक इकोनॉमिस्ट, एक सोशोलॉजिस्ट की किसी विषय को अपना करके उस पर अपने विचार देता है और एक विस्तृत चर्चा करता है। तो माल्थस ऐसे प्रथम विद्वान रहे हैं जो अर्थशास्त्री थे और एक जनसंख्या जैसे सामाजिक मुद्दे पर विचार किया उन्होंने। और ये सत्रह सौ अट्ठानबे में इन्होंने एक लेख लिखा था, an essay on the principle of population, यानी जनसंख्या के सिद्धांत नाम का एक एसे लिखा और उसमें इन्होंने जनसंख्या वृद्धि से संबंधित अपने विचारों को प्रस्तुत किया। तो देखते हैं क्या कहा उन्होंने उस लेख में, माल्थस का जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत। कुल मूल बातें जैसे सत्रह सौ अट्ठानबे में यह सिद्धांत इन्होंने प्रतिपादित किया माल्थस जी ने। एक लेख में इन्होंने अपना सिद्धांत प्रतिपादित किया था जनसंख्या के सिद्धांत नाम का, जनसंख्या के सिद्धांत, ये इनका लेख था। इसी लेख में इन्होंने अपने सिद्धांत को प्रकाशित किया था। ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा, ये इन्वर्टेड कामा में कर लीजिए क्योंकि ये स्टेटमेंट आ जाएगा एग्जाम में कि जनसंख्या के सिद्धांत नामक लेख किसके द्वारा लिखा गया था या <clears throat> इस सिद्धांत में मुख्य बात क्या कही गई थी, किसके बारे में चर्चा हुआ था, तो माल्थस ने इसको लिखा था और इसमें इन्होंने जनसंख्या वृद्धि से संबंधित एक विस्तृत चर्चा किए थे कि जनसंख्या वृद्धि क्या है, कैसे हो रही है, परिणाम क्या होगा और उस पर नियंत्रण कैसे होगा, इन्हीं बातों पर इन्होंने दिया था। अपने सिद्धांत में माल्थस ने कुछ मुख्य बातें कही, जैसे इन्होंने बताया था कि जो मानव है, जनसंख्या है, इसके जो भरण पोषण की जो साधन है, संसाधन कह सकते हैं आप, रिसोर्सेज, उन संसाधनों की अपेक्षा जनसंख्या में वृद्धि की दर जो है वो अधिक है। इन्होंने जो अनुभव किया उस समय, जो अनुभव किया उस समय इन्होंने बताया कि भाई जो जीवन जीने के लिए जो आवश्यक संसाधन है उसमें वृद्धि और जो जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, इन दोनों में बहुत फासला है। अर्थात कि जनसंख्या तेज़ी से बढ़ रही है और संसाधन में वृद्धि धीमी गति से हो रही है। तो अब इसका परिणाम क्या होगा? आपको खाने के लिए लोग ज़्यादा बढ़ रहे हैं और खा-, खाद्य पदार्थ की संख्या या उसकी मात्रा कम है और उसमें वृद्धि भी बहुत धीमी गति से हो रही है, तो ऐसी परिस्थिति में क्या परिणाम होगा? निश्चित रूप से आगे चल करके संसाधन खत्म हो जाएंगे और जब संसाधन खत्म हो जाएंगे तो फिर मानव जनसंख्या कैसे रह पाएगी? तो जो मूल विषय है इनका, वो इन्हीं जीविकोपार्जन के लिए यानी मानव के जीवित रहने के लिए जिन संसाधनों की आवश्यकता है और मानव अपनी संख्या में कैसे वृद्धि कर रहा है और संसाधन में कितनी धीमी गति से वृद्धि हो रही है, इसके बीच का जो संबंध है, इस सिद्धांत में इन्होंने वही बात कही। इन्होंने बताया अपने सिद्धांत में कि भरण पोषण के जो साधन हैं, भरण पोषण के साधनों में, भरण पोषण के साधनों की अपेक्षा जनसंख्या में वृद्धि तीव्र होती है। जनसंख्या में वृद्धि तीव्र होती है। इस लाइन का अर्थ इन्होंने यह स्पष्ट किया कि जब किसी भी क्षेत्र में जो जनसंख्या के बढ़ने की प्रवृत्ति है और जो उस क्षेत्र के जीविकोपार्जन के लिए यानी वहाँ की जनसंख्या के जीवन निर्वाह के लिए जो साधन है उसमें जो वृद्धि है, इन दोनों में तीव्र वृद्धि जनसंख्या की हो रही है, संसाधनों में इतनी तेज़ी से वृद्धि नहीं हो रही है। भाई इन्होंने अपने आसपास रिसर्च किया होगा, देखा होगा, दो चार देशों में, क्षेत्रों में देखा होगा और फिर ये पाया कि यहाँ पे जनसंख्या में वृद्धि जिस हिसाब से हो रही है उस हिसाब से संसाधनों में वृद्धि नहीं हो पा रही है। तो इन्होंने स्पष्टीकरण दिया कि किसी क्षेत्र में जनसंख्या वृद्धि कैसे हो रही है। इन्होंने कहा कि जनसंख्या में वृद्धि गुणात्मक होती है। गुणात्मक का मतलब हो गया जैसे दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस ऐसे। और फिर इन्होंने पाया कि संसाधनों में कैसी वृद्धि होती है, तो संसाधनों में वृद्धि समानांतर होती है। तो संसाधन में वृद्धि समानांतर है, जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस तरीके से। तो अगर इस हिसाब से जीविकोपार्जन में यानी संसाधनों में वृद्धि हो रही है और जनसंख्या में वृद्धि गुणात्मक हो रही है, तो एक समय ऐसा आएगा जब जनसंख्या बहुत अधिक होगी और संसाधन एकदम समाप्त हो चुके होंगे हमारे पास। और इन्होंने एक अनुमान जताया कि अगर संसाधनों की बाध्यता ना होती तो जनसंख्या में वृद्धि और ज़्यादा होती। भाई एक व्यक्ति को ये मालूम है कि मेरे पास खाना है कि नहीं है खिलाने के लिए, उस हिसाब से वो जनसंख्या में वृद्धि को महत्व देता है। अगर बहुत गरीब है, कुछ भी नहीं है, तो वो जनसंख्या को क्या करेगा? अगर वो थोड़ा सा भी ये सोच पाया कि हम खिलाएंगे क्या, संसाधन तो है नहीं हमारे पास, तो बच्चे उतने ही हों जितने की अच्छी परवरिश कर लें।
तब वो लिमिट में है, तब वो इसकी वृद्धि क्या कर रहा है, गुणात्मक ढंग से वृद्धि हो रही है। और अगर उसको ये आभास हो कि किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, संसाधन भी बढ़ रहे हैं और तेज़ी से बढ़ रहे हैं, संसाधनों में भी वृद्धि ठीक ठाक हो रही है, तो फिर उसे कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। तो इन्होंने ये <clears throat> अनुमान बताया कि भाई अगर संसाधनों की उपलब्धता का एक अवरोध ना होता तो फिर जनसंख्या में क्या होता है, तो प्रत्येक 25 वर्ष में जनसंख्या क्या होती, दुगुनी हो जाती। आज अगर संसाधन का, संसाधन क्या है, जनसंख्या वृद्धि में एक अवरोध का काम कर रहे हैं, एक ब्रेक का काम कर रहे हैं कि संसाधन ही नहीं है तो जनसंख्या वृद्धि कैसे हो पाएगी। और ये हुआ भी है कि जब इतिहास में आप देखेंगे तो जब जनसंख्या बहुत अधिक हो जाती है तो फिर क्या होता है कि संसाधन नहीं है तो भूख से लोग मरने लगते हैं, और एक बड़ी जनसंख्या भूख से तड़प तड़प के मर जाती है, जिसे भूखमरी के नाम से आप जानते हैं। तो इन्होंने वही बात यहाँ पे स्पष्ट किया कि ये संसाधनों का अवरोध है, भाई संसाधन लिमिट में है तो जनसंख्या बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, फिर एक समय आएगा कि भूखमरी से फिर से बैलेंस हो जाएगा, बराबर हो जाएगी जनसंख्या। तो इन्होंने ये बात स्पष्ट किया कि अगर जनसंख्या का अवरोध ना होता तो क्या होती, जनसंख्या 25 वर्ष में ही दोगुनी हो जाती। ठीक है, तो अगर ये अनुपात चलता रहे तो 200 वर्षों में जनसंख्या 256 गुना होगी और संसाधनों में वृद्धि मात्र 9 गुना होगी। क्यों? क्योंकि संसाधन उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रहे हैं, लेकिन जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। ठीक है, और जब जनसंख्या 256 गुना हो जाएगी, ये आप देख लीजिए यहाँ पे, ये अगर जनसंख्या में इस गति से वृद्धि हो रही है, ठीक है, तो प्रत्येक 25 वर्ष में जनसंख्या क्या होगी, दोगुनी हो जाएगी। 25 वर्ष में जनसंख्या दोगुनी हो जाएगी। तो इस हिसाब से 200 वर्षों में, 200 वर्षों में 256 गुना होगी जनसंख्या, और संसाधन मात्र 9 गुना बढ़ेंगे तब तक। ठीक है, और ये बात सिद्धांत में स्पष्ट किया गया। और जब 256 गुना जनसंख्या हो जाएगी, संसाधन में वृद्धि नहीं हो रही है, तो फिर क्या होगा, दुराचार फैलेगा समाज में, छीना झपटी फैलेगा, मर्डर होगा, करप्शन, भ्रष्टाचार, ये सब क्या होंगे, चरम पर होंगे अपने। अत्याचार, भाई कोई भी जा रहा है भूख से कोई परेशान है तो किसी को भी कॉलर पकड़ करके रोक सकता है, खाने के लिए तो किसी भी हद तक जा सकते हैं लोग। ये जो सामाजिक बुराइयां जन्म लेती हैं उसके लिए भी इन्होंने जनसंख्या वृद्धि को कारण बताया। और भाई जनसंख्या अब अपनी आर्थिक स्थिति को देखते हुए वो जनसंख्या यही कदम उठाएगी, क्योंकि बहुत अधिक जनसंख्या है, संसाधन खत्म हो चुके हैं, तो फिर वो दुराचार, अत्याचार यही सब समाज में क्या करेंगे, फैलाएंगे।
बढ़ेंगी, बहुत तेज़ी से ये घटनाएं बढ़ेंगी और फिर भूखमरी, महामारी जैसी समस्याएं पैदा होंगी। तो इसलिए जनसंख्या पर नियंत्रण आवश्यक हो जाता है कि अगर आप एक अच्छे समाज की कल्पना करते हैं तो उसमें सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि जनसंख्या इतनी लिमिट में हो कि जो संसाधन है वो उनको पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो सकें। ऐसा ना हो कि संसाधनों की कमी में कोई कट्टा और चाकू उठा ले। अरे अगर वो चाकू उठा ले अपना पेट भरने के लिए तो फिर समाज, हम समाज कहाँ रहेगा? तो ये बुराई समाज में ना आने पाए, इसलिए जनसंख्या पर नियंत्रण आवश्यक है। ये बात माल्थस महोदय ने अपने जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत में बताई। इन्होंने कुछ बातें और कही। इन्होंने कहा कि अगर आप, आप जनसंख्या पर नियंत्रण नहीं करोगे तो ये जनसंख्या नियंत्रण के दो तरीके हो सकते हैं। यदि आप जनसंख्या पर नियंत्रण नहीं कर रहे हैं तो कौन करेगा? तो फिर प्रकृति करेगा खुद ही, जैसे कोविड के दौरान हुआ। तो अगर आप जनसंख्या पर नियंत्रण नहीं कर रहे हैं तो प्रकृति नियंत्रित करेगा आपकी जनसंख्या को। और प्रकृति कैसे नियंत्रित कर रहा है? महामारी फैलेगी, परिणाम वही होने वाला है। जैसे जनसंख्या जब अधिक हो जाएगी तो जनसंख्या अधिक होने पर उसके नियंत्रण के लिए दो हो, तरीके हो सकते हैं। या तो आप नैतिक रूप से नियंत्रित करो उसे, जनसंख्या में वृद्धि कम करो, या तो फिर अगर प्रकृति ने अगर नियंत्रित करना शुरू किया तो भूखमरी आएगी, महामारी फैलेगी, आपदाएं आएंगी और उसमें एक बड़ी जनसंख्या क्या होगी, निपट जाएगी। तो <clears throat> जनसंख्या नियंत्रण की इन्होंने जो बात कही, इन्होंने कहा दो तरीके हो सकते हैं इसके लिए। एक तो स्वतः नियंत्रित कीजिए, स्वतः नियंत्रण, और दूसरा तरीका हो सकता है कि प्रकृति नियंत्रित करेगी। स्वतः नियंत्रण में जो तरीके इन्होंने सुझाया, इन्होंने बताया देर से विवाह करना, शादी ना करने के प्रवृत्ति, ब्रह्मचर्य जीवन जिए, इससे जनसंख्या नहीं बढ़ेगी, इससे जनसंख्या नियंत्रित हो सकती है, कंट्रोल में रहेगी। दूसरा तरीका इन्होंने जो बताया उसमें उन्होंने कहा कि जो प्रकृति का या प्राकृतिक जो प्रकोप है या आपदाएं हैं उससे, भाई आपदा में जैसे बाढ़ आ गई किसी क्षेत्र में अचानक से, हजारों की संख्या में लोग डूब गए, भुखमरी आई, महामारी फैली, इस तरह की घटनाओं से क्या होगा, जनसंख्या नियंत्रित होगी अपने आप। ये बात अपने सिद्धांत में इन्होंने स्पष्ट किया। पूरे सिद्धांत में इन्होंने यही एक्सप्लेन किया है कि जनसंख्या में जो वृद्धि है और जो संसाधन में वृद्धि है उसके बीच में क्या संबंध है। जनसंख्या गुणात्मक रूप से बढ़ती है, दिन दूना रात चौगुना, और संसाधनों में वृद्धि लिमिट में होता है। अगर ये स्थिति रही तो एक समय आएगा जब जनसंख्या बहुत अधिक हो जाएगी, संसाधन कम होंगे। तो इनमें बैलेंस, इसमें संतुलन होना चाहिए। अगर जनसंख्या अधिक हो जाती है तो समस्याएं आएंगी समाज में, जैसे चोरी बढ़ेगी, छीना झपटी बढ़ेगा, मर्डर बढ़ेगा, है नहीं। तो इस तरह की जो सामाजिक दुराचार है इसमें वृद्धि होगी। इसलिए जनसंख्या में को नियंत्रित करना आवश्यक हो जाता है ताकि समाज में इस तरह का भ्रष्टाचार ना बढ़े, दुराचार ना बढ़े। और नियंत्रित करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तो आप व्यक्ति स्वयं ही नियंत्रित करे, कम बच्चों को जन्म दे, कम जनसंख्या वृद्धि करे, या तो फिर प्रकृति अपने से करेगी। अगर प्रकृति अपने से करेगी तो जान माल का हानि पर ज़्यादा होगा, इसलिए मानव खुद ही इसको नियंत्रित करे। यही बात पूरे सिद्धांत में माल्थस जी ने कही है। तो <clears throat> माल्थस के सिद्धांत का अगर एक ग्राफ देखा जाए कि जो सारी बातें इन्होंने कही हैं वो ग्राफ स्तर पे कैसे हम प्रदर्शित करेंगे, तो आप यहाँ <clears throat> ये समय दिखा दीजिए और ये जनसंख्या में वृद्धि और संसाधनों में वृद्धि की बात करता है। मान लीजिए यहाँ पाँच वर्ष, दस वर्ष, पंद्रह वर्ष, बीस और तीस वर्ष, यहाँ दस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस प्रतिशत वृद्धि और ये तीस प्रतिशत वृद्धि। इन्होंने जो बात कही थी अपने सिद्धांत में कि संसाधनों में वृद्धि सामान्य होती है, तो संसाधन ऐसे बढ़ रहे हैं, सामान्य गति से बढ़ते हुए जा रहे हैं संसाधन। लेकिन दूसरी बात जो उन्होंने कही कि जनसंख्या में वृद्धि तीव्र गति से होती है, अर्थात गुणात्मक होती है। ऐसे जनसंख्या जा रही है, ऐसे बढ़ गई, ये जनसंख्या में वृद्धि है, जनसंख्या है। यानी आप देख क्या रहे हैं कि तीस वर्षों में संसाधन जो है यहाँ से ये फिट हो रहा है, पच्चीस प्रतिशत बढ़ रहा है, ठीक है। ये यानी तीस वर्ष में संसाधन में वृद्धि पच्चीस प्रतिशत हो रही है, और जबकि जनसंख्या में वृद्धि बीस वर्ष में ही कितना हो रही है, तीस परसेंट। ये देखिए, तो ये जनसंख्या वृद्धि और संसाधनों में वृद्धि के बीच में जो संबंध है, इसी बात को ये सिद्धांत स्पष्ट करता है।